Hello everyone, welcome back to my channel. So आज मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगी कि किस तरह से आप अपने हैवी gown को रीयूज़ करके एक ब्यूटीफुल सा lehenga क्रिएट कर सकते हो। सो, यहाँ पे मैंने अपना gown ले लिया है और सबसे पहले हम इसको खोल के रखेंगे। हम अपने लहंगे की लंबाई नाप लेंगे कि कितनी लेंथ हमें चाहिए। तो अगर आपके gown की लेंथ प्रॉपर है तो ऊपर कुर्ती वाली जगह से इसकी सिलाई खोल लेनी है यहाँ पे। पर मेरे gown की लेंथ ज़्यादा है तो मैं इसको अपनी लंबाई के हिसाब से कट करूँगी। ये देखिए, खुली वाली साइड gown की मैंने नीचे की तरफ रखी है और तैयार लेंथ मुझे चाहिए उनचालीस इंच, तो इसमें हम हाफ इंच प्लस करेंगे तो साढ़े उनचालीस इंच पे हम निशान लगाएंगे और निशान हम ऊपर की तरफ लगाएंगे। ये मैंने निशान लगा लिया है। अब इसके ऊपर हम इसकी कटिंग कर लेंगे। ये हमने कटिंग कर ली है इसकी और एक साइड की सिलाई हमें खोल लेनी है। साइड से हमें जितना इसको खुला रखना है उस हिसाब से हमें इसकी सिलाई खोल लेनी है। तो जहाँ पे हमने इसकी सिलाई खोली है वहाँ पे अस्तर वाले कपड़े को और मेन फैब्रिक को एक साथ हम डबल फोल्ड करेंगे दोनों साइड से। और इसके ऊपर हम एक सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखिए मैंने सिलाई लगा ली है। सीधी वाली साइड में ये कुछ इस तरह से दिखेगा। अब हम इसको चारों तरफ से नाप लेंगे। जितनी भी इसकी चौड़ाई आएगी उस हिसाब से हम इसकी पट्टी कट करेंगे अंदर के लिए। तो हमारी ये आई है साढ़े चौंतीस इंच, तो इसमें हम डेढ़ इंच प्लस करेंगे तो छत्तीस इंच की हम पट्टी कट करेंगे। उसकी लंबाई हम रखेंगे तीन इंच। तो ये मैंने पट्टी कट कर ली है। ये पट्टी मैंने अस्तर वाले कपड़े की कट की है, तो ये बहुत पतली थी इसलिए मैंने इसको डबल फोल्ड करके लिया है। अब हम इसके ऊपर इसको अटैच करेंगे तो पट्टी को हम ऊपर की तरफ से डबल फोल्ड करेंगे पहले और ऊपर से एक सिलाई लगा लेंगे। उसके बाद में हम लहंगे के ऊपर रखेंगे और सीधी वाली साइड दोनों के अंदर की तरफ रहेगी और ऊपर से चारों तरफ से हम एक सिलाई लगा लेंगे। और दूसरी साइड में जहाँ पे हमारा कट है वहाँ पे भी हम हाफ हाफ इंच दो बार फोल्ड करके पहले सिलाई लगाएंगे, उसके बाद में ऊपर से सिलाई लगाएंगे।
ये देखिए मैंने इसको सिल लिया है। उसके बाद में हम इस कपड़े को अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे। पूरे को हम इसको अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे और हाफ इंच एक फोल्ड करेंगे इस तरह से, और पूरे पे एक सिलाई लगा लेंगे फोल्ड करके। ये देखिए मैंने इसको सिल के तैयार कर लिया है। और साइड में अगर आपने इसको ज़्यादा खोला है तो यहाँ पे आप हुक लगा सकते हो। तो मैं यहाँ पे कुछ भी नहीं लगा रही हूँ क्योंकि मैंने एक इंच के करीब खुला छोड़ा है, तो ज़रूरत नहीं है। अब हम ब्लाउज़ की कटिंग करेंगे। तो जितनी आपको तैयार लेंथ चाहिए उस हिसाब से आप कटिंग कर सकते हो। मुझे यहाँ पे तैयार लेंथ तेरह इंच चाहिए, तो इसमें हम हाफ इंच प्लस करेंगे तो साढ़े तेरह इंच पे हम निशान लगाएंगे। सेम निशान हम दूसरी तरफ भी लगा लेंगे और उसके बाद में हम निशान के ऊपर कटिंग कर लेंगे। अब हम क्या करेंगे, ब्लाउज़ के दोनों साइड में हम सिलाई को थोड़ा थोड़ा खोल लेंगे। अभी हम पूरा नहीं खोलेंगे। ये देखिए मैंने इसको खोल लिया है। उसके बाद में हम इसको बिल्कुल सेंटर में एक निशान लगाएंगे और इसके दोनों साइड में हमें सिलाई लगानी है, I mean Tux लगाने हैं। तो इसमें हम साढ़े तीन तीन इंच पे दोनों साइड में निशान लगाएंगे और लंबाई इसकी हम रखेंगे तीन इंच। ये सिलाई हम अंदर की तरफ लगाएंगे। निशान मैंने सिर्फ आपको समझाने के लिए बाहर की तरफ लगाए हैं, सिलाई हम अंदर की तरफ करेंगे। और सेम निशान हमें अस्तर वाले कपड़े पे भी लगा लेने हैं। अस्तर वाले कपड़े पे अलग से सिलाई करनी है और मेन फैब्रिक के ऊपर अलग से, दोनों को एक साथ हमें नहीं सिलना है। तो ये देखिए मैंने इनके ऊपर सिलाई लगा ली है। उसके बाद में अस्तर वाले कपड़े को हाफ इंच अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे और मेन फैब्रिक को हाफ इंच अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे। दोनों को फोल्ड करके एक सिलाई लगा लेंगे। अभी हम फ्रंट पार्ट पे सिर्फ सिलाई लगाएंगे। ये देखिए मैंने सिलाई कर ली है। उसके बाद में हमें क्या करना है, इसको पूरा हमने इसकी सिलाई खोल ली है दोनों तरफ से, और जो बैक वाला पार्ट है इसको सेंटर में हमने कट कर लिया है और ये हमने पट्टी ली है इसके ऊपर जॉइंट करने के लिए। तो एक हमने अस्तर की पट्टी ली है और एक हमने मेन फैब्रिक की। इसकी लंबाई हमें अपने ब्लाउज़ के हिसाब से रखनी है और एक इंच हमें इसमें एक्स्ट्रा रखनी है लंबाई। और इसकी चौड़ाई देखिए मैंने साढ़े तीन इंच रखी है और अस्तर वाले जो कपड़ा है उसकी चौड़ाई मैंने दो इंच रखी है। उसके बाद में सेम तरीके से हम पीछे वाला जो पार्ट है उसको भी हाफ हाफ इंच अंदर की तरफ फोल्ड करके सिलाई लगा लेंगे। नीचे की तरफ से इसको बंद कर लेंगे दोनों पीस को।
ये देखिए मैंने सिलाई लगा ली है। उसके बाद में हम इस पट्टी को जॉइंट करेंगे तो सीधी वाली साइड कपड़े की ऊपर की तरफ रहेगी और इस पट्टी को हम ऊपर की तरफ से हाफ हाफ इंच फोल्ड करेंगे। उसके बाद में ऊपर से एक सिलाई लगाएंगे इस तरह से। और नीचे जो हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको हम कट कर लेंगे। सिर्फ हाफ इंच कपड़ा हम एक्स्ट्रा रखेंगे नीचे की तरफ। अब हम इसको उल्टी साइड में फोल्ड करेंगे। नीचे की तरफ जो कपड़ा हमने एक्स्ट्रा रखा है उसको भी ऊपर की तरफ फोल्ड कर लेना है। और यहाँ पे एक सिलाई लगा लेनी है। अब हम इस दूसरे के ऊपर भी हम जो हमने पट्टी कट की थी मेन फैब्रिक की उसको जॉइंट करेंगे। तो इसकी, इस कपड़े की जो साइड उल्टी वाली साइड रहेगी वो ऊपर की तरफ रहेगी और पट्टी की सीधी वाली साइड अंदर की तरफ रहेगी। और ऊपर से हाफ हाफ इंच दो बार फोल्ड करेंगे और नीचे से भी हम इसको हाफ हाफ इंच दो बार फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे। ये देखिए इस तरह से। उसके बाद में हम इसको सीधी वाली साइड में खोल लेंगे और एक हाफ इंच का फोल्ड करके जहाँ पे हमने सिलाई लगाई थी उसके ऊपर इस तरह से रखना है और ऊपर से एक सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए मैंने इसको सिल के तैयार कर लिया है। अब एक पार्ट के ऊपर जिस पे हमने अस्तर का कपड़ा जॉइंट किया है उसके ऊपर हमें हुक लगा लेने हैं और दूसरी साइड में हमें आई बना लेनी है। उसके बाद में हम इसको डबल फोल्ड कर लेंगे फिर से और फिटिंग के निशान लगाएंगे और वहाँ पे हमें सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए मैंने इसके ऊपर फिटिंग की सिलाई लगा ली है और पीछे की तरफ मैंने इसमें हुक लगाए हैं इस तरह से। तो फ्रेंड्स कैसी लगी हमारी वीडियो? अगर पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you so much for watching this video. बहुत ही सुंदर ये ड्रेस बन के रेडी हुई है।